हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पर। आज मैं आपके लिए एक छोटा सा GST का क्वेश्चन लेकर के आई हूँ, जिसमें हम कम से कम दो से तीन टॉपिक कवर कर लेंगे एक छोटे से क्वेश्चन में ही। आज का जो क्वेश्चन है वो GST से रिलेटेड है, जहाँ पे आप टैक्स का कैलकुलेशन भी सीखेंगे, साथ ही साथ जो है आईटीसी को कैसे यूज़ किया जाता है या टैक्स की लायबिलिटी कैसे बनाई जाएगी या कैसे कैलकुलेट की जाएगी उसके बारे में देखेंगे। तो ये छोटा सा क्वेश्चन है, इसको पहले पढ़ते हैं एंड then इसको सॉल्व करते हैं। पर इसको स्टार्ट करें उससे पहले अगर आपने नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब तो फटाफट आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बने हुए छोटे से बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जितने भी हमारी वीडियोस अपलोड होने वाली हैं फ्यूचर में उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन को। यहाँ पे लिखा गया है Mister M of Madurai supplied goods and service for twenty four thousand to Mister S of Salem. Mister M purchase goods service for twenty three thousand six hundred including of C G S T nine percent and S G S T nine percent from Mister C of Chennai. Find the following. पहला, total price charge by Mister M for supply of goods and service and who is liable to pay GST, net liability of GST. देखिए यहाँ पे जो है तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं। सबसे पहले क्वेश्चन को समझिए, यहाँ पे क्वेश्चन कह क्या रहा है। देखिए क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि आपके पास तीन पार्टीज़ हैं, ठीक है, तीन पार्टीज़ हैं। एक है मिस्टर एम, मिस्टर एम जिन्होंने क्या किया, गुड्स सप्लाई किए हैं। तो यहाँ पे गुड्स सप्लाई किए हैं तो यानी ये क्या है, सेलर है, सेलर है। गुड्स एंड सर्विस फॉर, जिन्होंने जो है चौबीस हज़ार के गुड्स बेचे हैं टू मिस्टर एस। किसको बेचे हैं, मिस्टर एस को, मिस्टर एस ऑफ सलीम, ठीक है। तो मिस्टर एस को बेचे हैं चौबीस हज़ार में, मिस्टर एम ने चौबीस हज़ार में मिस्टर एक्स को जो है ये गुड्स बेचे हैं। अब ये गुड्स क्या है, Mister M purchase goods and service for twenty three thousand six hundred from Mister C of Chennai. अब क्या बोला है कि ये जो मिस्टर एम ने जो ये सामान एस को बेचा है ना, ये सामान जो चौबीस हज़ार का बेचा गया है मिस्टर एम के द्वारा, ये इन्होंने किससे ख़रीदा था, ये इन्होंने ख़रीदा था मिस्टर सी से। तो यानी मिस्टर सी ऑफ चेन्नई से इन्होंने ख़रीदा था। किसने, मिस्टर एम ने। तो यहाँ पे मिस्टर सी क्या है, मिस्टर सी आपके जो है यहाँ पे सेलर है और मिस्टर एम जो है यहाँ पे बायर है। यानी आपने मान लीजिए मिस्टर एम जो है आप खुद हो, तो आपने पहले मिस्टर सी से ख़रीदा और उसको फिर बाद में क्या किया, मिस्टर एक्स एस को बेच दिया। अब आपने जो ये प्राइस ख़रीदा वो था तेईस हज़ार छः सौ, तेईस हज़ार छः सौ। ये बोला जा रहा है कि तेईस हज़ार छः सौ में आप ख़रीद के लाए किसी से, फिर आपने चौबीस हज़ार में इसको आगे किसी को बेच दिया। अब आपको क्या-क्या जानना है, आपको जानना है कि टोटल प्राइस जो है चार्ज कितना किया जाएगा by Mister M for supply of goods and service, कि जो मिस्टर एम है वो कितना पैसा चार्ज करने वाले हैं इस goods and supply, goods and service को सप्लाई करने के लिए।
अब देखिए क्वेश्चन में ना आपको दो रेट दिए गए हैं, एक तो दिया गया है चौबीस हज़ार का और एक दिया गया है तेईस हज़ार छः सौ का। जो तेईस हज़ार छः सौ का आपको अमाउंट दिया गया है उसमें लिखा हुआ है कि including of C G S T and S G S T, यानी कि ये तेईस हज़ार छः सौ में आपका टैक्स इंक्लूड किया हुआ है, परंतु इस चौबीस हज़ार में आपका टैक्स इंक्लूड नहीं किया गया। तो पहली चीज़ जो है यही पूछी जा रही है कि मिस्टर एम जो है कितना प्राइस चार्ज करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले पहले क्वेश्चन को ही सॉल्व करते हैं। पहला, ठीक है, प्राइस जो कि चार्ज किए जाने वाला है आपका मिस्टर एम के द्वारा, तो आप यहाँ पे लिखोगे प्राइस या वैल्यू, आप लिख लीजिए, वैल्यू ज़्यादा बेटर लगता है, value charge for supply of goods और सर्विस, ठीक है, गुड्स और सर्विस, और यहाँ पे आप अपना वैल्यू लिख लीजिए। अब देखिए सबसे पहले आपका क्या करोगे, सबसे पहले आप लिखोगे प्राइस कितना है, चौबीस हज़ार, ठीक है, ये आपका वैल्यू है जो आपने चार्ज किया है चौबीस हज़ार, प्लस यानी ऐड क्या, C G S T and add S G S T, जो कि कितना है नौ परसेंट, क्वेश्चन में दिया गया है नाइन नाइन परसेंट, तो nine percent as well as nine percent. तो यहाँ पे चौबीस हज़ार का नाइन परसेंट अगर आप निकालोगे, चौबीस हज़ार इंटू नाइन परसेंट, तो ये आ जाएगा two thousand one hundred and sixty rupees, two thousand one hundred and sixty rupees, two thousand one hundred and sixty rupees. तो ये दो अमाउंट यहाँ पे जो है आपके टैक्स के आ गए। अब टोटल अमाउंट आपको कितना मिलने वाला है, आपको जब आपने चौबीस हज़ार का सामान मिस्टर एस को बेचा है तो इससे आपको कितना अमाउंट मिलेगा, क्योंकि ये तो बिना टैक्स का, बिना टैक्स के अमाउंट दिया गया है, सिर्फ आपको जो है टैक्सेबल वैल्यू दी गई है। अब पूरा आपको कितना अमाउंट मिलेगा वो यहाँ पे पता चलेगा। चौबीस हज़ार में जब आप जो है two one six zero, two one six zero plus कर दोगे, ठीक है, and that is your twenty eight thousand three hundred and twenty rupees. Twenty eight thousand three hundred and twenty rupees आपको कितना है, ये आपका है टोटल, ठीक है, total price charge by mister M from mister S, ठीक है, मिस्टर एस। और ये लोकल सप्लाई है क्योंकि यहाँ पे आपका C G S T, S T S T लिखा हुआ है, चार्ज बोला गया है, कुछ नहीं बोला कि इंटर जो है इंटर स्टेट है, तो ये लोकल सप्लाई है, इसलिए C G S T and S T S T charge किया जा रहा है। Now come to the next point, who is liable to pay GST. Concept समझिएगा, यहाँ पे GST कौन पे करेगा गवर्नमेंट को। देखिए एस ने क्या किया, एम से खरीदा, पर इसमें कुछ नहीं बताया गया कि एस ने आगे किसी को बेचा है या नहीं, तो यही माना जाएगा कि ये क्या है, कंज्यूमर है, इसने अपने लिए ही खरीदा है। अब एम ने किससे खरीदा था, मिस्टर सी से।
तो जब उसने मिस्टर सी से ख़रीदा था तो उसको थोड़ा सा पैसा जो है टैक्स का दे दिया गया होगा, यानी इसके द्वारा कुछ थोड़ा सा पैसा इसको दे दिया गया होगा। और मिस्टर एस ने जब एम से ख़रीदा तो ये पैसा इसने टैक्स का इसको दे दिया होगा। अब टैक्स के पैसे जो है इसके पास है, ठीक है, क्योंकि जो, जो थोड़ा सा अमाउंट इसने बढ़ाया है, जो प्रॉफिट बढ़ाया है वो इसके पास है। तो यहाँ पे इस सिचुएशन में जो है टैक्स किसके द्वारा भरा जाएगा, मिस्टर एम के द्वारा। तो मिस्टर एम जो है वो लायबल है टैक्स की पेमेंट करने के लिए, क्योंकि वैल्यू का एडिशन किसने किया है, मिस्टर एम ने। तो मिस्टर एम ने जो वैल्यू का एडिशन किया है और मिस्टर एस को इसने बेचा है सामान, और एस हम एस ने आगे किसी को नहीं बेचा है, तो इसीलिए इसको जो है लायबिलिटी बनती है पेमेंट आगे करने की गवर्नमेंट को। Now come to the third point, net liability of GST. Net liability कितनी बन रही है, एम की लायबिलिटी यहाँ पे कितनी बनेगी। देखो पहला यहाँ पे एक और चीज़ बोली गई है कि एम ने जो ये सामान खरीदा वो तेईस हज़ार छः सौ का खरीदा, तेईस हज़ार छः सौ का खरीदा inclusion of your GST. Inclusion of GST यानी इसमें GST का अमाउंट इंक्लूड था। अब आपको पहले ये जानना पड़ेगा कि इस अमाउंट में जो है टैक्स का अमाउंट कितना था। तो कॉन्सेप्ट समझिए, देखिए तेईस हज़ार छः सौ, इसमें आपका क्या क्या अमाउंट इंक्लूड है। एक तो इसका actual amount let's say hundred rupees और प्लस में अठारह percent G S T, नौ परसेंट सी जी एस टी का एंड नौ परसेंट आपका एस जी एस टी का। तो यहाँ पे कितना हो गया, अट्ठारह परसेंट। तो यानी ये जो वैल्यू है ये कितनी है, ये है एक सौ अट्ठारह परसेंट। अब जब आपको पता है ये वैल्यू किसी एक वैल्यू की एक सौ अट्ठारह परसेंट है तो इसका टैक्स आप कैसे निकालोगे। देखो यहाँ पे आप कर सकते हो तेईस छः सौ, ठीक है, इंटू आपको अट्ठारह परसेंट चाहिए, अट्ठारह परसेंट डिवाइडेड बाय ये कितना है टोटल एक सौ अट्ठारह। तो यानी जो टैक्स का अमाउंट है ना, पूरा टैक्स का अमाउंट वो है छत्तीस सौ रुपये। अब यहाँ पे आप क्या करोगे, आधा आधा दोनों में दे दोगे, जो कि बनेगा अट्ठारह सौ रुपये सी जी एस टी एंड अट्ठारह सौ रुपये आपका एस जी एस टी। तो अट्ठारह अठारह सौ रुपये C G S T and S G S T आपका जो है आपने पहले दे दिया है किसको, मिस्टर सी को। क्यों? क्योंकि आपने जो सामान खरीदा था उसमें आपने अट्ठारह अठारह सौ रुपये बना करके उसको पेमेंट पहले ही कर दी है। अच्छा, एक और तरीके से आप यहाँ पे कैलकुलेशन कर सकते हो। कैसा, देखिए तेईस छः सौ, अब तेईस छः सौ, अब इसमें आपका टैक्स इंक्लूड है कितना परसेंट, अट्ठारह परसेंट। तो यानी अट्ठारह परसेंट इंक्लूड है तो कितना ले मान लेंगे एक सौ अट्ठारह, तो डिवाइड कर दीजिए एक सौ अट्ठारह पे, अब ये बन गया दो सौ। अब आपको कितना भी परसेंट आपको यहाँ चाहिए, नौ परसेंट चाहिए तो आप निकाल लीजिए, यानी अट्ठारह सौ। यानी कैलकुलेशन आप अपना अपने अकॉर्डिंग आपको जो ठीक लगती है, एक बार कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो आपको कैलकुलेशन में दिक्कत नहीं होगी। अब देखिए एक अट्ठारह सौ रुपये आप ऑलरेडी पे कर चुके हो जब आपने सामान खरीदा था। अब आगे आप सामान बेच रहे हो।
तो उसमें आपको टैक्स कितना मिल रहा है? इक्कीस साठ, यानी दो हज़ार एक सौ साठ। अब आपको एक्चुअल टैक्स कितना पे करना है? आप तो ये कहोगे ना भैया इक्कीस, ये दो हज़ार एक सौ साठ में से अठारह सौ रुपये तो मैं उस सप्लायर को दे के आया हूँ जिससे मैं ये सामान लेके आया हूँ, तो मैं दोबारा अगर इतना टैक्स दूंगा तो पूरा अगर चार साढ़े चार हज़ार का मैं टैक्स दूंगा तो मेरे पल्ले क्या पड़ा? तो इसलिए गवर्नमेंट क्या कहती है कि आप आईटीसी क्लेम कीजिए, इनपुट टैक्स क्रेडिट लीजिए, कि यानी जो सामान आपने खरीदते टाइम टैक्स दिया था और जो उसी सामान को अगर आप आगे बेच रहे हो तो आपको जो टैक्स यहाँ पे मिला है उससे आप जो है एडजस्ट कर सकते हो ये अमाउंट जो आप पहले पे कर चुके हो, और उसके बाद जो बकाया बनता है आप वो हमें दीजिए। ठीक है, तो आप यहाँ पे जो है पर्टिकुलर्स एंड यहाँ पे आपका जो है C G S T and S G S T, S D S T. देखिए सबसे पहले आउटपुट टैक्स, जो आपके सेल का टैक्स होता है ना, जो आप सेल करते हो उसके ऊपर जो टैक्स होता है उसको बोला जाता है आउटपुट टैक्स। एंड जो आपको परचेज के टाइम पे आपको जो टैक्स मिलता है that is your input tax credit. आप यहाँ पे आउटपुट टैक्स आपको देना है दो हज़ार एक सौ साठ रुपये, दो हज़ार एक सौ साठ रुपये। और आईटीसी यहाँ पे आप लेस करोगे, लेस करोगे क्या? आईटीसी इनपुट टैक्स क्रेडिट। अब वो कितना है जो आपने पे किया? अट्ठारह सौ रुपये, अट्ठारह सौ रुपये। अब इक्कीस सौ साठ में से अट्ठारह सौ रुपये अगर आप माइनस करोगे, इक्कीस सौ में से अट्ठारह सौ, माफ़ कीजिएगा, इक्कीस सौ साठ में से अट्ठारह सौ रुपये अगर आप माइनस करोगे तो कितना बचा, बचा? तीन सौ साठ, यानी कि आपको सिर्फ तीन सौ साठ रुपये देने हैं, आपको सिर्फ तीन सौ साठ रुपये देने हैं। अब ये तीन सौ साठ रुपये भी क्यों देने होंगे, ये थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझिएगा। ये सामान ये बंदा लेकर के आया, मिस्टर एम जो है ये लेकर के आया मिस्टर सी से, तो ये कितने का सामान लेकर के आया? तकरीबन तकरीबन बीस हज़ार का। अगर हम टैक्स की अमाउंट छोड़ दें, अगर टैक्स को थोड़ा सा साइड में रखें, टैक्स का कॉन्सेप्ट अगर अभी हम थोड़ी देर के लिए जो है पीछे छोड़ दें, तो यह तकरीबन तकरीबन जो है बीस हज़ार का सामान लेकर के आया, जो कि यहाँ पे अभी हम बिना टैक्स के अमाउंट की बात कर रहे हैं। और वही इसने आगे कितने का बेच दिया? चौबीस हज़ार का, यानी कि इसने जो अपना प्रॉफिट अर्न किया यहाँ पे वो कितना है? चार हज़ार का। तो वो चार हज़ार का इसने प्रॉफिट अर्न किया, तो वही चार हज़ार के ऊपर जो टैक्स बनेगा अट्ठारह परसेंट का, वही इसको गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। देखिए चार हज़ार पे अगर आप नौ परसेंट कैलकुलेट करेंगे, अगर एक ही साइड का भी हम देखें तो यही बनता है तीन सौ साठ रुपये। इसीलिए GST को कहा जाता है वैल्यू एडिशन टैक्स। क्यों? क्योंकि जितना वैल्यू आप ऐड कर रहे हो उस प्रोडक्ट में उसको आगे बेचने के लिए, उतने वैल्यू पे ही आपकी जेब से हम टैक्स लेंगे। उससे पहले जो टैक्स आपने दे दिया है या जो अभी आपने को देना बनता है उसमें आप जो है एडजस्टमेंट कर लोगे, और इन शॉर्ट आपकी जेब से सिर्फ उतना ही टैक्स जाएगा जितना आपने उस सामान में वैल्यू का एडिशन किया है। तो ये होता है आपका GST का कॉन्सेप्ट जिसके बारे में आज हमने डिस्कस किया। I hope आपको समझ में आया हो ये पूरा जो है टॉपिक, साथ ही साथ जो ये क्वेश्चन हो था वो भी आपको समझ में आया हो। एक बार जो है थोड़े से ऐसे ही क्वेश्चन आप अपना प्रैक्टिस कीजिए तो आपको और क्लैरिटी होगी। अगर आप चाहते हैं हम किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन पे वीडियो बनाएं तो आप हमें मेल कर सकते हैं, हमें ईमेल पे अपने वो जो है वीडियो वीडियो के लिए कोई टॉपिक देखना, भेजना चाहे तो भेज सकते हैं, कोई क्वेश्चन भेजना चाहे तो मेल पे भेज सकते हैं। सो, आपको मेल जो है हमारे चैनल के अबाउट में मिल जाएगी, वहाँ पे आप देख सकते हैं। नहीं तो आप जो है लिख लीजिए commerce topper academy at the rate Gmail dot com, वहाँ पे आप हमें भेज सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care of yourself and take care of your health.